खाज खुजली के लिए सबसे उत्तम औषधि है नींबू का रस, नारियल का तेल। यदि आपके पास 20 ग्राम नींबू का रस है तो उसमें 40 ग्राम नारियल का तेल मिलाएं, 60 ग्राम हो गया। इसको अच्छी तरह मिला के अच्छी तरह मालिश करें पूरे शरीर पे। जैसे एक पहलवान अपने शरीर की मालिश करता है ऐसे करें, चाहे अपने हाथ से करें चाहे दूसरे से करवाएं। मालिश करने के बाद थोड़ी देर के लिए तो आपको चिरमिराहट होगा, परंतु उसके बाद ऐसे ठंड पैदा होगी पूरे शरीर में, जैसे जले हुए स्थान पे बर्फ रख के उसमें शांति मिलती है, ऐसे आपको खुजा से शांति मिलेगी।
जी।
परंतु एक बात का ध्यान रखना कि नारियल का तेल शुद्ध होना चाहिए। आजकल किसी भी चीज़ में शुद्धता नहीं है और पैमाने पे जो शुद्ध नहीं है उसमें मिलाएंगे तो आपको कोई लाभ नहीं होगा।
जी।
परंतु यदि आपको नारियल का तेल मिलने में कठिनाई है तो उसकी जगह आप सरसों का तेल भी ले सकते हैं, परंतु भी शुद्ध होना चाहिए, मिलावटी नहीं। और सरसों का तेल भी नहीं है तो तिल का तेल ले सकते हैं। और इसमें अंदर नींबू का रस और कपूर मिला करके, नारियल के तेल में तो कपूर मिलाने की आवश्यकता नहीं है। अब सरसों का तेल या तिल का तेल लेते हैं तो इसमें देसी कपूर मिलाना अति आवश्यक है।
जी।
और जब इसकी मालिश करेंगे तो मालिश करने से जैसे जलती अग्नि में पानी डाल के अग्नि शांत हो जाती है, जहाँ जहाँ मालिश करेंगे वहाँ ऐसे ठंड पैदा होगी कि आपको खारिश का नामो निशान नहीं रहेगा।
जी।
और जहाँ पे छोटी दाद, चम्मल, एक्जिमा, सोराइसिस है उसमें भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी। परंतु इसमें एक ध्यान देना पड़ेगा कि आपको नमक पंद्रह दिन के लिए टोटली बंद करना पड़ेगा।
जी।
पंद्रह दिन के बाद भी सिंधा नमक या काला नमक आप ले सकते हैं। जो आम नमक आप खाते हैं जिसको समुद्री नमक बोलते हैं, इस नमक से हाथ नहीं लगाना, यही जाके खून में पॉइजन पैदा करता है।